नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. देवउठनी एकादशी के दिन खास विशेष प्रयोग किए जाते हैं। तो उम्मीद है आपने अपने घर का बंधनवार यानी आम के पत्तों का बंधनवार जरूर चेंज किया होगा। अगर अभी तक नहीं किया है तो शाम तक जरूर कर लें। और इसके साथ ही स्वास्तिक का, चूँकि स्वास्तिक का मतलब ही होता है शुभ और मंगल, अब इस दिन स्वास्तिक बनाने का भी विधान है और वो भी तीन जगह। विशेष मनोकामनाओं के लिए कहाँ पर स्वास्तिक बनाएं ये भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, एकादशी का व्रत सभी व्रतों का राजा है और devuthniekadshi जो देव को उठाएंगे, पूरे चार महीने से देव सोए हैं और इस दिन छोटा सा प्रयोग भी, देव जब जगेंगे, तुलसी जी से विवाह होगा, वो प्रसन्न होंगे, तो छोटा सा प्रयोग आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां ला सकता है। तो आज हम आपको दो ही उपाय बताएंगे, लेकिन बहुत खास। सबसे पहली बात तो तुलसी जी का गमला जहाँ है, जहाँ आप उनकी पूजा करते हैं, वहाँ शुभ और मंगल चिन्ह जरूर बनाइए गमले में, या फिर अगर आपके यहाँ बहुत सारे लोग चबूतरा बना देते हैं, अगर वैसा है तो वहाँ भी बनाइए, जैसे ओम का निशान, स्वास्तिक का निशान, तो ये सभी चीज़ें आप सिंदूर और घी मिक्स करके आपको बनाना है। और इसके बाद आप अपने घर के मुख्य दरवाजे पर जो अभी आपने पूजा में बनाया, उस पर फिर से उसी सिंदूर घी से मिक्स से जो किया है उससे एक बार फिर से रिपीट कर दें, क्योंकि ये स्वास्तिक को जागृत रखता है। विशेष पर्व त्योहार पर जब आप इसको फिर से रिपीट करते हैं, इस दिन तुलसी जी का आपके यहाँ विवाह कराया जाता है तो अच्छी बात, नहीं कराया जाता तो इस बार से शुरू मत कीजिएगा, क्योंकि दो मास है था। तो चलिए शुरुआत करते हैं। घर के मुख्य दरवाजे पर स्वास्तिक तो बनाएंगे, लेकिन विशेष मनोकामनाओं की पूर्ति के लिए इस दिन एक खास प्रयोग किए जाते हैं। आप पास के किसी भी मंदिर में जाएं, अगर श्री हरि लक्ष्मी जी का मंदिर है तो और भी अच्छा, नहीं तो कोई भी देव का मंदिर है, आप जाइए घर से घी सिंदूर मिक्स करके लेकर। अब आप मंदिर में कहीं भी दीवार पर या कहीं भी अंदर से बाहर जहाँ भी आपको मौका मिले, उल्टा स्वास्तिक बना दे, यानी आपको सीधा नहीं बनाना है, उल्टा स्वास्तिक, बिल्कुल लगे जैसे उल्टा घूम रहा है। और अपनी मनोकामना बोले, घर आ जाएं। एक से सवा महीने में आपकी मनोकामना पूरी होगी। जब मनोकामना पूरी हो जाए तो आप फिर से अलग एक जगह सीधा स्वास्तिक बनाकर घर वापस आ जाइए, भगवान को धन्यवाद बोलते हुए। संभव हो तो मीठी वस्तु उन्हें अर्पित कीजिएगा। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।